तो आज हम बनाएंगे किट कैट मिल्क शेक देखने से आपको पता चल रहा हुआ कि यह कितना यमी है बहुत यमी बनता है बच्चों से लिखी बड़ों तक सको बहुत पसंद आता है और इतनी आसान रेसिपी है कि मिंटों में ही बनके तेयार हो जाती है तो आप लोग इसे पशुरां का उपनाने के दिगाए ज़रूर क साथिजों कर दोत देते हैं उसके बटां चैप से भाद हम उसमें को चिप्स पास हम जाने हैं क्योंकि मुझे light मीठा चाहिए because ice cream में और chocolate में already मीठा रहता है अगर आपको अच्छा मीठा milkshake चाहिए तो आप इसमें 2 चमत चीनी भी add कर सकते हो तो इसको मैंने इसमें डाल दिया है और इसको डालने के बाद हम इसको अच्छी तरह से करेंगे ब्लेंड ब्लेंड करके इसका perfect एक milkshake बना लेंगे smooth texture का तो इसको हम ब्लेंड कर देते हैं तो यह ब्लेंड हो गया है और चॉकलेटी milkshake तयार है अब भी हम इसको प्रेजेंट करने के लिए यह ग्लास को हम थोड़ा गानिश करेंगे हर्शिस का चॉकलेट सिरप आता है रेडी मेर 10 रुपीस का पाउच भी आता है तो वो सिरप से मैं इसको इस तरह से cover कर रही हूँ इसको garnishing के लिए देखिए इस तरह से मैंने सबी और यह सिरप लगा दिया है उसके बाद हम यह जो हमने milkshake बनाया है यह हम इसमें डाल देंगे टेस्ट के साथ साथ अगर प्रेजेंटेशन भी हमारी अच्छी हो तो उसे देखते ही उसको पीने का मन करता है तो अभी हम इस पे यह थोड़ा सा ज्ञाग डाल देते हैं इस तरह से थोड़ा सा और अच्छा दिखे जिससे यह इसके उपर थोड़ा सा ज्ञाग डाल कीजिए यही मिलकशेक का और गार्निशिंग के लिए हम यह किट कैट चॉकलेट इसके उपर इस तरह से रख देते हैं बहुत ही आसान और टेस्टी मिलकशेक की रेसिपी है यह आप लोग ज़रूर ट्राय कीजिएगा अभी हम यही वाले सिरफ से वापिस इसको इस तरह से गार्निश करेंगी इस तरह से स्प्रेड कीजिए देखिए देखने में कितना परफ्रेक्ट लग रहा है जैसे मार्केट में मिलता है बिलकुल वैसे और टेस्ट में तो यह मार्केट वाले को भी फेल कर दी इतना टेस्टी है आप लोग ज़रूर ट्राय कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए तब तक के लिए बाबाई